सांभर बेल्ट के गांवों में पानी की कमी और विषाक्तता की समस्या से जूझ रहे लोगों के लिए एक नई किरण उम्मीद की रोशनी चमक रही है। प्रांजल शर्मा नामक एक युवा क्रांतिकारी ने प्रोजेक्ट आकाश गंगा के तहत आवाज उठाई है। इस परियोजना का उद्देश्य सांभर बेल्ट के अधिक गरीब क्षेत्रों में स्वस्थ और खनिज युक्त पेयजल प्रदान करना है। प्रांजल ने न केवल पेयजल की कमी को दूर करने का प्रयास किया है, बल्कि उनकी पहल से लोगों को स्वास्थ्य और जीवन में सुधार भी दिख रहा है। इस परियोजना में वायु जल जनरेटरों का उपयोग किया जा रहा है, जो सांभर बेल्ट के कम से कम तीन गांवों के लिए पर्याप्त पेयजल उत्पन्न करेंगे। यह तकनीक सीधे हवा से स्वच्छ और अप्रदूषित पेयजल निकालने के लिए सौर ऊर्जा का उपयोग करती है। प्रांजल की इस महान पहल से बच्चों और बुजुर्गों को स्वच्छ पेयजल की उपलब्धता मिलेगी, जिससे उनके जीवन की गुणवत्ता में सुधार होगा। इस लाभ इसके साथ ही उनकी पहल से लोगों की जागरूकता बढ़ेगी और समाज में सुधार आएगा। प्रोजेक्ट आकाश गंगा के माध्यम से प्रांजल ने न केवल एक समस्या का हल ढूंढा है, बल्कि समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने का मार्ग प्रशस्त किया है। उनकी यह पहल हम सभी के लिए प्रेरणास्पद है।
राजस्थान मरुभूमि में हम इस समय खड़े हैं। आपको बता दें, राजस्थान को मरुभूमि इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर मरुस्थल है और मरुस्थल है तो जाहिर सी बात है जल का अभाव है। और राजस्थान के कहीं कहीं क्षेत्रों में जल का इतना हम कह सकते हैं भयंकर अभाव है कि वहाँ के जो बाशिंदे हैं, वहाँ की जो जनता है, वो पानी के अभाव में न जाने कितनी बीमारियों से जूझ रही है। इन्हीं बीमारियों को दूर करने के लिए, या फिर हम यूं कह सकते हैं जल की कमी को दूर करने के लिए, एक नव युवती अपने एक मिशन में लग चुकी है। और जल की कमी को दूर करने के लिए उस युवती का भी नाम आप सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। उसका नाम है प्रांजल, जिसके नाम में ही जल है। वो जल की कमी को दूर करने निकल पड़ी है मिशन के लिए। उससे हम जानेंगे क्या कुछ उसका मिशन है। प्रांजल, जनता दरबार में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much sir.
आपके नाम में ही जल है और आप जल की कमी को पूरा करने के लिए आप निकल पड़े।
जी।
आपका मिशन के बारे में आप बताइए और कैसे आपको इसकी प्रेरणा मिली।
जी, first of all thank you so much for that introduction sir. इस मिशन के लिए मेरे को, क्योंकि मैं एनवायरमेंटल साइंसेज और पॉलिटिकल साइंस की स्टूडेंट हूँ, हमारे करिकुलम में बहुत ही इंटरडिसिप्लिनरी लर्निंग होता है। तो ऐसे ही मैं एक दिन आर्टिकल पढ़ रही थी जो जिसमें लिखा था कि सांभर लेक के पास में वहाँ पे टॉक्सिसिटी और सॉल्ट और फ्लोराइड नाइट्रेट होने की वजह से कुछ बर्ड्स की डेथ हो गई थी। फिर मैंने आगे पढ़ के सोचा कि अगर इस पानी की वजह से चिड़ियाओं पे ऐसा असर हो रहा है तो युवाओं पे क्या असर हो रहा होगा, बच्चों पे, खास करके बच्चों पे और बूढ़ों पे क्या असर हो रहा होगा। पढ़ने के बाद मैंने ये जाना कि वहाँ पे इस टॉक्सिक पानी की वजह से फिजिकल और मेंटल हेल्थ डिसेबिलिटीज होती है वहाँ पे, और तीन बच्चों की मौत तक हो चुकी है बहुत ज़्यादा बड़े स्केल पर। और फिर मैंने सोचा कि राजस्थान में होते हुए, सांभर के कुछ ही किलोमीटर दूर होते हुए, अगर मैं इसमें कंट्रीब्यूट ना करूं तो it will not do justice on my part as a citizen of Jaipur and Rajasthan. तो इसलिए मैंने ये, तब से ही मेरे को ये आइडिया आया कि मैं कुछ सस्टेनेबल सोल्यूशन रिसर्च करूं ताकि इनको एक, एक क्लियर सोर्स ऑफ वाटर मिल जाए, clear and clean potable water every single day, कोई डिफिकल्टीज के बिना। रिसर्च के बाद में मैंने जहां मेरा प्रोजेक्ट एसोसिएटेड है, सांभर के पास में जो जोबनिया रीजन है, वहाँ के ढेर की ढानी कम्युनिटी में जो बोपा ट्राइब है, वहाँ पे जो वाटर्स की समस्या है वो बहुत ज़्यादा गंभीर है। वहाँ पे ग्राउंड वाटर डिप्लीशन होता है, पानी है ही नहीं, और जो वाटर स्केर्सिटी है बहुत ज़्यादा है, वाटर टॉक्सिसिटी बहुत ज़्यादा है। वहीं पे ऐसे सारी डिसेबिलिटीज़ और ये सारे चैलेंजेस फेस होते हैं लोगों के। इसको इरेडिकेट करने के लिए जो मैंने रिसर्च करा, I found a machine by the company Vayujal Technologies, जो एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर्स वो मैन्युफैक्चर करते हैं। ये एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर्स एक दिन में 165 लीटर्स ऑफ वाटर जनरेट करते हैं out of air through water vapour. ये जो वाटर वेपर को हार्नेस करते हैं अपने आप में और अंदर through nano technology with micro nano structures जो है मशीन में, वो इस वाटर वेपर को हार्नेस करते हैं और इसको कंडेंस करते हैं जी पानी बनाने के लिए।
मतलब हाँ, बीच में मैं आपको टोक रहा हूँ, मतलब हवा में जो पानी है, जो जो हवा में पानी है उसको इस मशीन के द्वारा आप उसको नीचे लाते हो और किसी एक इक्विपमेंट में आप उसको स्टोर करोगे।
जी जी, हवा में वाटर वेपर जो है जी, उसी मशीन में ही वो वो पानी स्टोर होता है sir. That machine it harnesses the water and वो जो प्योरीफाई करती है उसको मिनरल्स डालते हैं उसमें वो हेल्थ एंड टेस्ट के लिए, एंड वही मशीन स्टोर करती है, उसी मशीन से वो पानी मिलता है। इस मशीन से उनके सारी ये वहाँ पे physical and mental health disabilities कम हो जाएगी, वहाँ पे बच्चों की मौत नहीं होगी। और ख़ास करके यहाँ पे बच्चों पे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ना ज़रूरी है because they are the future of tomorrow. यहाँ पे हर फैमिली में अगर तेरह लोगों की फैमिली जो है जिससे हम मिलके भी आए थे, वहाँ पे आठ बच्चों में डिसेबिलिटीज़ है और उनकी कंसिस्टेंटली वहाँ पे पानी की वजह से, सिर्फ टॉक्सिक पानी की वजह से मौत होती रहती है।
ह्यूमिड एनवायरनमेंट में एक दिन में कितना पानी इस मशीन से आप ले सकते
इस मशीन से ह्यूमिड एनवायरनमेंट में जो मशीन वहाँ पे इंस्टॉल्ड है 165 litres in one day humid environment में जनरेट हो सकता है पानी वहाँ पे।
हैं? एक सवाल और, क्योंकि जहाँ पर पानी की इतनी कमी है, भले ही हम किसी पार्टी का हम नाम नहीं लेते, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से अगर वहाँ इतनी फैसिलिटीज़ की कमी है तो इस मशीन को आप चलाएंगे कैसे, क्योंकि वहाँ फिर बिजली की भी ज़रूरत पड़ेगी।
जी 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 एग्जैक्टली. ये आ, यही हमको यही हमारा मेन चैलेंज था जिसको हमको एड्रेस करना था। बट जहाँ पे आपने कहा बिजली की बहुत कमी है, हमने एक बहुत हमने एक सस्टेनेबल एक रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू एक ये सोल्यूशन को पावर किया। ये मशीन जो है कंप्लीटली सोलर सोलर पैनल से पावर्ड है। हमने वहाँ पे सोलर पैनल प्लांट वहाँ पे लगाया है जिससे ये मशीन पावर्ड होती है। ए बिकॉज वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं है जैसा आपने अभी भी मेंशन किया। बी बिकॉज सस्टेनेबिलिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आज की दुनिया में। It's the need of the hour, it's the future of tomorrow. इसलिए वो मशीन जो है सोलर पैनल प्लांट से पावर्ड है। जो मशीन है it's completely powered out of renewable energy, जिससे हाँ जी पानी
मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो प्रकृति का एक तरीका है धरती पर जल लाने का, सूर्य की किरणों से पानी जो नदी में है, तालाबों में है, समुद्र में है, वो एवोपरेट होके बादलों में जाता है, फिर बादलों से वो वापस धरती पर आता है।
जी जी जी
तो इस प्राकृतिक तरीके को आपने अपने ह्यूमन इंटेलिजेंस से इसे आपने संभव कर दिखाया है ऐसी जगहों पर जहाँ पानी की कमी है।
जी हाँ, एब्सोल्युटली यही हुआ है। अब यही प्रोजेक्ट की वजह से इतने सारे लोगों की हेल्प होगी। इस प्रोजेक्ट को हम लोग एक्सपैंड भी करेंगे, but this pilot project will help so many people because as जैसे मैंने कहा वहाँ पे ग्राउंड वाटर डिप्लीशन होता है, वहाँ पे पानी है ही नहीं, वहाँ पे वाटर स्केर्सिटी होती है, टॉक्सिसिटी होती है, वहाँ पे सारे कुएं सूख गए हैं।
और यही प्राकृतिक माध्यम से जिसने आपकी, जो आपने बात करी, उसी से एकदम साफ क्लीन पोर्टेबल मिनरलाइज्ड पानी जनरेट होगा।
ये तो हुई उन जो वहाँ पे जो भोपा कम्युनिटी जो आपने बताया उनकी मदद करने के बाद राजस्थान में पिछले, हम कह सकते हैं पिछले पाँच छह सालों से एक युद्ध सा चला आ रहा है दोनों ही प्रमुख पार्टियों में। राजनीति में हम नहीं जाएंगे, लेकिन ईआरसीपी योजना आपने भी सुनी होगी। तेरह जिले इस ईआरसीपी योजना में आते हैं और इन तेरह जिलों में एक विशेष हम कह सकते हैं क्षेत्र आता है डांग क्षेत्र का। जो प्रॉब्लम आपने सांभर लेक में बताई, लगभग उसी तरह की प्रॉब्लम उस डांग क्षेत्र में है। वहां पे पानी नहीं है, पानी नहीं है, व्यापार नहीं है, खेती नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो वहां पर भी लगभग लगभग इसी प्रकार की प्रॉब्लम्स है। तो क्या आप उन एरियो में भी जा, जाएंगे आप?
डेफिनेटली सर, जैसे मैंने कहा ये एक मेरा पायलट प्रोजेक्ट है जो हम मैंने ऐसी जगह पे ढेर की ढानी जैसे मैंने आपको बताया वहाँ पे की जगह पे बोपा कम्युनिटी के लिए इंस्टॉल किया, because वो लोग हैं जिनको वहाँ सांभर में भी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इस प्रोजेक्ट की, सबसे ज़्यादा ज़रूरत है पानी की, जहाँ पे बिल्कुल भी जैसे मैंने कहा पानी नहीं है। तो ये पायलट प्रोजेक्ट का जैसे सक्सेस मेजर होगा, जैसे उनका हेल्प होगा, जैसे 200-300 लोग इम्पैक्ट होंगे इस प्रोजेक्ट से, इसके बाद जो हमको thanks to आप, आप लोगों की वजह से जो हमको रिकग्निशन मिलेगा, जो हमको सपोर्ट मिलेगा in the form of money and in the form of government support जो हमको मिलेगा, उससे हम लोग डेफिनेटली ये प्रोजेक्ट एक्सपैंड करेंगे। हम पूरा राजस्थान जितना हम लोग कोशिश कर सकते हैं इन रूरल एरियाज एंड जैसे आपने डांग क्षेत्र बोला, जैसे गांव ऐसे सारे जैसे होते हैं, उन क्षेत्रों को भी हम लोग डेफिनेटली कवर करेंगे। उन उसकी कवर करने के बाद हम लोग मे बी राजस्थान से भी आगे जाना ज़रूर चाहेंगे। ये पायलट प्रोजेक्ट था हमारा।
ये थे हमारे साथ प्रांजल, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जो सांभर लेक वाली जो जगह है जहां पर पानी की समस्या और पानी की समस्या के कारण वहां पर विशेष तौर पे जो बच्चे हैं वो प्रभावित हो रहे हैं। अब उन बच्चों की सेहत का जिम्मा उठाया है प्रांजल ने। एक प्राकृतिक तरीके को ये अपने ह्यूमन इंटेलिजेंस से ये मशीन के जरिए वहां पर पानी इकट्ठा कर रहे हैं। जैसा कि इन्होंने बताया ह्यूमिड कंडीशन के अंदर 165 लीटर पानी ये स्टोर कर सकते हैं हवा से खींच के, और जहां पर ह्यूमिड कंडीशन नहीं होगी वहां पे शायद 70 या 80 लीटर पानी ये वहां से खींच सकते हैं। जाहिर सी बात है सरकार को इस बच्ची के प्रोजेक्ट की ओर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि सरकारी मदद अगर इनको मिलेगी तो जाहिर सी बात है राजस्थान के वो तमाम जिले जो पानी की समस्या से जूझ रहे हैं उनको इस बच्ची के प्रोजेक्ट से जरूर सहायता मिल पाएगी। सहयोगी कैमरामैन लव कुमार के साथ जनता दरबार के लिए मैं उमंग माथुर।